स्पॉन्सर बाई गुरू कुलम इंटरनेशनल स्कूल फैसन मौल सिंग मार्मल एंड सरीटीशन जारखन में नई सरकार की गठन से पहले फलामू से करीब निस्तना बूध हो चुके नकसलियों की सुखबुगाहट फिर से शुरू हो गई है लेसली गंठाना से कुछ ही दूरी परिस्थित पत्रही गाउं में रात ग्यारह बजे सडक निर्मान कार्य मलगे हाईवा को आग के हवाले कर दिया गया पीएस पीएस नामक नकसली संगठन ने परचा छोड बिना आदेस लिये काम करने पर अंजाम भुगतने की चेतावनी दी है मौके पर मौजूद लोगों ने बताया कि करीब देड़ दरजन लोग आकर मुंसी के बारे में फूचताच की और थोड़ी देर में हाईवा में आग लगा दिया जाते वक्त अपराधियों ने फाइरिंग डी थी हलाकि पूरे मामले को लेकर समवेदक अनूब कुमार जैसवाल ने लेसलिगन ठाने में प्राथमी की दर्ज करा दी है पुलिस घटना स्थल पहुचकर नकसलियों द्वारा छोड़े गए परचे और खोखे को बरामद कर ली है जल्द ही वारदात में सामिल अपराधियों के गिरफतारी का भरोसा भी दिया है परची टिपीची का लोग परस्तुत किया कि यहीं छोड़के गया है ताखे और हम लोग वहां आग बुद्वा के चारों तरफ जामिलीन करने लगे वहां पर एसे किन चारों तरफ छिरियाया हुआ बोली था कुछ-कुछ